नमस्कार स्वागत है आप सभी का इस्टार्ट करते हैं आज की क्लास का फर्स्ट क्वेसन हैं आप पर है करकरेका भारत में कुल कितने राजियों से होकर की गुजरती है और उन राजियों का नाम भी आपको पता होना चाहिए करकरेका किसको बोलते हैं करकरेका हुआ कालपनिक रेका है ये गलोब हो गया प्रितवी साड़े तेश डिगरी और ये भी नार्थ में एक साउत में भी होता है साड़े तेश डिगरी इसको माल लेजे जीरू डिगरी हो गया इसको माल लेजे साड़े तेश डिगरी नार्थ और इसको माल लेजे साड़े तेज डिगरी साउत में दक्षिड में तो जो दक्षिड वाला साड़े तेज डिगरी होता है उसको बोलते हैं मकर रेखा और जो उत्तर वाला साड़े तेज डिगरी होता है उसको बोलते हैं करकरेखा अब यहां पर इंडिया का मैप तोड़ा स के बीचोबी से गुजरती है भारत के मदेंставля हो करकर गुजरती है और विश्व में कुल improv sounds कल्म herekin और गुजर अब उन 1700 के नाम भी एक बार देख लेंगे है ठीक है तो特क क्ल्antage राजयों रेखा को करकर रेखा कहा जाता है सुने डिग्री को विश्वत रेखा करते हैं या भूमद रेखा करते हैं साड़े तेस डिग्री साउथ या दक्षली रेखा को मकर रेखा करते हैं तो उन राज्यों के नाम आप देख लीजिए पस्यम से स्टार्ट करेंगे ये भारत जैसे के नाम आप याद रख लीजिएगा second question देखते हैं भारती माद देश समय रेखा कुल कितने राजियों से होकर की गुजरती है zero degree देशांतर रेखा को अंतर राष्टी मान के समय रेखा करते हैं अच्छे हाँ पर साथ एक चीज़ बताना छूड़ गया तो यहाँ पर हम लोग जो बात कर रहे थे करक रेखा के लिए यह एक अच्छांस रेखा है और भारती माद देश समय रेखा एक देशांतर रेखा है तो सुन्य डिगरी देशांतर रेखा को बोलते हैं अंतराष्टी यह मान के समय रेखा अंतराश्टी तिति रेखा अलग है अंतराश्टी है, मानक समय रेखा जीरो डिगरी को बोलते हैं और एक्सो असी डिगरी देशांतर रेखा को अंतराश्टी तिति रेखा बोलते हैं ये सबी कॉर्षन अपने आप में बहुत important है, आप ध्यान से सुनते चली करेगा आप एक अच्छा इसको फुरू फ्रास्य कर सकेंगे तो भारति मात देस्म मियुखा कुल पांच राज्यों से ए को पांच राज被 मात समय रेखा भारती शार इस अंतर रम यह तो आब यहीं रिका किस तरह रेखा को कहते हैं, जिनसे होकर के भारती माँदिय समय रेखा गुजरती है। अच्छे ये निकालते कैसे हैं भारती माँदिय समय रेखा आगर आप जानना चाहें। जैसा कि आप सभी जानते हैं। 60 degree कुछ मिनट से लेकर के, सतार में डिगरी कुछ मिनट तक ये भारत का देशांतर ये विस्तार है मतलब पस्चिम से पूरब का विस्तार है इसी काम आउसत ले लेते हैं इसमें दो से भाग कर देंगे एड़ करके तो आपको साड़े बैयासी मिल जाएगा ठीक है तो आपको समझ में आगया कि ये साड़े बैयासी मिलता कहां से है आगे देखिए करक रेका विस्तार के किन देशों से होकर के गुजरती है कुल 17 देशों से होकर के गुजरती है और यहाँ पर जो देशों के नाम लिखा है यह देश पस्चिम से पूरव हम चलेंगे पस्चिम से पूरव मैक्सिको यह देश कहां पर इस्तित है उत्तरी अमेरिका महादिप में इस्तित है इसके बाद देखिए बहामास दूइप शमूख पस्चिम से हम चल रहे है तीसरा देश देखिए पश्चिमी सहारा, अपरिका में हम लोग आ गए मारितानिया, फिर माली, अलजीरिया, नाइजर, लीबिया, फिर मिस्र, सौधी अरब एशिया महादिप में हम लोग आ गए, फिर स्नयुक्त अरब, अमिराथ, इसके बाद ओमान, फिर भारत, फिर बांगला देश, फिर म्यामार, चीन और इसके बाद ताइवान, ये कुल 17 देश हैं जिन से होकर के करकरेखा गुजरती हैं, कुछ फैक्ट अगर आप जानना चाह और मकररेखा, तीनों रेखाय गुजरती हैं, अपरिका महादीप से, कुछ फैक्ट और देख लीजिए, भारत में एक माही नदी है, मद्यप्रदेश से इसका उद्गर्म होता है, फिर रायास्थान होते में, कच्चे की खाड़ी में समा जाती है, माही नदी, ये करकरेख को दो बार काड़ती है, ये करकरेखा को दो बार काड़ती है, इसी तरह से दक्षिल अपरिका महादीप में दक्षिल अपरिका एक देशे आप लोग जानते हैं, वहाँ पर एक नदी बहती है, लिम पोपो नदी, लिम पोपो नदी, मकर रेखा को दो बार काड़ती है, इस आप याद रख लीजीगा कहीं आप नोट भी कर सकते हैं ठीक है आगे चलते हैं नेक्स्ट कोईशन पर थायराइड के संसलेशर के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है पूरा सिलेबस कबर कराएंगे कुछ भी चोड़ेंगे नहीं बस जितना आप अच्छे से पढ़ सके थायर क्लोविंग के कमी होने लगती है यानि सरीर में खून के कमी हो रही है हिमोग्लोविन जाचा जाता है और आप देखेंगे गर्बवती महिलाओं को जिस समय जो गर्बस सिशू होता है उसके ब्रदी विकास के लिए अतरिक्त रख्त की आवसकता होती है जिसकी काड़ अभी पूछा गया था भी हालिक एक्जाम में लगातार पैटर्न चेंज हो रहा है उपिट्र पलस सिकत आपको अपने तयारी भी उसी अस्तर से करनी है और क्योल पी इटी नहीं फाइनली सेलक्षन आपका किसी भरती के मेंस एक्जाम देने से होगा तो आप तयारी इस तर किलो मिटर प्रतीयों की शंक्या को रहने वाली वाली बेक्दियों की शंख्या फ्रीपरेक्षी में और भाष्ट 你 पढ़ना होता है के फिर formed 21 15 में बंगाल ता 2011 में भिहार हो गया था अगला फैक्ट देखिए ये कोशन में भी पूछा गया है किसी एक्जाम में डालों में कौन से कौन से रसायन पाया जाते हैं जो सरीर में पोसक तत्वों की कमी कर देते हैं या पोसक तत्वों की उपलदता पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं प्रतिकूल प्रभाव का मतलब क्या हुआ पोसक तत्वों की कमी कर देते हैं ये नाम आप याद रखिएगा फाइटेट्स बोलते हैं इसको ठीक है फाइटेट्स अगला गोशन देखिए जनसंक्या ब्रतिक के महतुपुड घटक जनमदर और मृत्युदर अगर जनमदर ज्यादा हो मृत्युदर कम हो जाए तो जनसंक्या बहुत तेजी से बढ़ेगी इसमें अलग-अलग कंडिसन होती है तो सबसे महतुपुड घटक क्या है जन्मदर और मृत्युदर एक दिखे नया नया सुचकांग है और भी जितनी सुचकांग है जो आपकी exam point of view से या पिर किसी भी भरती के किसी भी exam के लिए important होगे तो वो सुचकांग हम लोग देख लेंगे जितनी कोर्सन आपको कराया जा रहें सभी कोर्सन आप ध्यान से देखते चलिए यहां से हर कोर्सन आपके exam के लिए most important रहेंगे विश्व नवाचार सुचकांग इसी को आप लोग Global Innovation Index भी बोल सकते हैं अगर आपसे ऐसे पूछ दे Global Innovation Index तो आप confused मत हुएगा क्योंकि ऐसे नाम भी पूछ ले जाते हैं exam में तो Global Innovation Index या फिर विश्व नवाचार सुचकांग भारत का अस्थान विश्व में 40 वा है और मद्यव दक्षिड एसिया में मद्यव दक्षिड एसिया में पहले अस्थान पर है यानि केवल एसिया नहीं उत्तर एसिया नहीं केवल मद्य नहीं दक्षिड एसिया में पहले अस्थान पर है किसके दोरा जारी किया जाता है विश्व नवाचार सुचकांग भारत 44 में अस्थान पर है विश्व नवाचार सुचकांग में दादा साहिब फाल के लाइफ टाइम अचीव में अचीवमेंट पुरुसकार या अवाड कुछ भी लिखकर गया जाए किसको दिया गया है या फिर दिया जाएगा ठीक है आपके एक्जाम तक तो किसको दिया गया है आप ऐसे इसको समझिए तो यह नाम आप याद को वहीदा रहमान को अगला कोशन देखिए भारतिय ततरक्षक बल ने आप प्रेशन सजग एक ड्रिल का संचालंग किया गया है भारतिय ततरक्षक बल के द्वारा आप से कोशन पूचेगा कि किस ससस्तर बल के द्वारा आप प्रेशन सजग नामक ड्रिल का संचालंग किय गया है तो भारती रख्षक बल के द्वारा सभी प्रशन अपने आप में मोश्ट इंपोर्टेंट है आगे दिखिए एसी आई खेल 2023 इसका आयोजन चीन में किया गया है या फिर किया जा रहा है आपके एक्जाम तक किया गया है ठीक हम आपके एक्जाम को ले करके आपको बत कर रहा देंगे आपको आगे इसके वारिकी संगीत नात्यक अकाद्मिया आपसे पूछे कऌन से संस्थान कोन से संगीट है शे संसमधी संस्थानने 75 वर्स से अधिक उम्रों के एक अलाकार के लिए विसेश फुरुसकारों की घोशना की है तो आपको याद रखना है संगी चेतना मारू और इनका उपन्यास उसका नाम है Western Lane इसको 2023 बुकर पुरस्कार से शम्मानित किया गया है 2023 का बुकर पुरस्कार चेतना मारू है भारती मूल के लेखक है Western Lane इनके उपन्यास का नाम है ठीक है अगला question देखिए भारत में राष्ट्रिय लाजिस्टिक्स नीति यानि नेशनल लाजिस्टिक्स पॉलिसी NLP कब सुरू किया गया था 2022 में 2022 में इससे related एक question और हम आपको कराएंगे आगे अंतराष्टी सांती दिवस एक अंतराष्टी आहिंसा दिवस ओ अलग है अंतराष्टी सांती दिवस 21 सेप्टेंबर को मना जाता है 16 सितंबर को मना जाता है अंतराष्टी ओ जोन दिवस 3 मार्च को विश्व वने दिवस 21 मार्च को विश्व बानकी दिवस 22 मार्च को विश्व जल दिवस 22 अप्रेल को विश्व प्रिथिवी दिवस 5 जून को अंतराश्ट्रिय या विश्व परियावरण दिवस 2 फरवरी को विश्व आर्दर भूमी दिवस ये सबी दिवस आप याद रखिएगा इस साल G20 की अध्यक्षता भारत को मिली थी पिछले साल नौमबर में सोपा गया था इंडोनेशिया के द्वारा तो इस साल भारत ने सपलता पुर्व को अध्यक्षता अपने संपन कर ली है अब भारत ने G20 की जो अध्यक्षता है ब्राजील देश को सोपी है दक्षडी अमेर्की महादीब देश है और दक्षडी अमेरिका महादीब का सबसे बड़ा देश है इसी ब्राजील में अमेजन नदी होकर के बहती है दुनिया की सबसे बड़ी नदी है आयतन की दृष्टि से लंबाई की दृष्टि से नहीं आयतन की दृष्टि से लंबाई की दृष्टि से सबसे लंबी नदी विश्व की नील नदी है अफरिका माधीप में भैती है अब ध्यान दीजेगा आप सभी अब G20 का नाम G20 नही मिल किया गया है और भी कई सारे महतोपुड फैक्ट या महतोपुड क्वेशन यहां से बन सकते हैं उनको भी करा देंगे आगे तो इतना प्याद रखिएगा अगला क्वेशन देखे किस राज या केंदर सासित प्रदेश में निफाह वारस संकर्मण की कारण मौते दर्ज की गई है केरल वे इसके पहले भी आप देखेंगे यह खबर में रहा है निफाह वारस का जो संकर्मण होता जाता था आपको केरल राज्य में ही देखने को मिलता है कि सिंबैक्स एक नौशैनिक अभ्यास है थल शेना वायू शेना नौशैनिक सबके अलग अभ्यास होते हैं और अन्य देशों के साथ में तो सिंबैक्स किसके साथ में हैं भारत वर शिंगापुर के बीच में हैं भारत का सरोपरतम किसान आंदोलन विजय लिया खिलाफ़त आंदोलन रोलेट एक्ट और जलिया वाला बागत्याकान ये सभी 1919 की घटनाए हैं रोलेट एक्ट की बिरोध में ही जलिया वाला मतलब वो बिरोध हो रहा था वहाँ पर दो जो नेता है पंजाब में उनको गिरपतार किया गया था एक सैफिदू किछली एक वह अन्य नेता है आप सभी जानते हैं कि वहाँ पर सांती पुरवक प्रदर्शन किया जा रहा था जलिया वाले बाग में उपस्तित हो कर गे लेकिन यहाँ पर जनरल डायर के दोरा अंधा दूंद फारिंग करवा दी गई थी तो यह सभी घटना है उननीस सो उननीस की है जलिया वाला बाग हत्याकांड 13 अप्रेल उननीस की घटना है ठीक है इसको याद रखिएगा आप स 2016 में नरम दल और गरम दल आपस पी मिल जाते हैं और इसमें मुस्लिम लिग के साथ भी समझाओता हो जाता है कांग्रेस का इसलिए 1916 में इस जो बैठेक हो वी ती या अधिवेशन होँआता कांग्रेस का उसको बोला जाता है लखनौ अधिवेशन या फिर लखनौ समझा क्वेसन आपसे कैसे भी पूछा जा सकता है, इसको याद रखीगा, मुस्लिम लिख के स्थापना 1906 में हुई थी, आगे देख लीजिए, चमपारण सत्याग्रफ, गांधी जी का सबसे पहला सत्याग्रफ भारत में था, 1927 बिहार में, अगस्त गोशना, 1940 की घटना है, 1940 की घटना है, क्रिप्श मिसन प्रस्ताओ, 1942 की घटना है, और इसी प्रस्ताओ के आने के बाद, जब कुछ भी सकरात्मक नहीं दिखा देश की आजादी से सम्मंदित, आप सभी जानते हैं कि इसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन, गांधी जी के दोरा सुरू किया गया था, 8 अगस्त 1942 में घोशना की गए थी, बंबई की ग्वालिय टैंक मैदान से, और 9 अगस्त को आंदोलन प्रारम हो गया था, और आप सभी जानते हैं कि जीरो आवर्स की तहथ, जितने भी सिर सिनेता थे, सभी को गिरतार करके उनको नजर बंद कर दिया गया था, चाहे गांध रहेगी आपके एक जाम तक, और आप कोई भी क्लास मिस्स मत करिएगा, थोड़ा साप सेल्फ इस्टडी पर फोकस करें, और जहां से भी आपको अच्छा अच्छी क्लास मिले, अच्छा मैटरियल मिले, आप वहां से भी पढ़ते रहें, हमें पूरी उम्मेद हैं कि आप अच्छा स्कूर करेंगे, पचासी, नब्बे या नब्बे के उपर तक भी आप अच्छा स्कूर कर सकेंगे, वीडियो गर आपको पसंद आया तो वीडियो को प्लीज आप सभी लाइक कर दीजीगा, और शेयर भी आप सभी जरूर कर दीजीगा, और अगर आपने भी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब भी आप सभी कर लेंगे धन्यवाद